Hello everyone, welcome back to our channel examtrackcentre. देखो इस वीडियो में मैं हरियाणा के जो भी प्राचीन नाम अभी तक डिस्कवर हुए हैं या फिर जो भी हरियाणा किसी भी नाम से जाना गया अभी तक, उन्हीं सभी के नाम हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं मेरे को। तो शुरुआत करते हैं हरियाणा प्रदेश के प्राचीन नाम से। तो हरियाणा जो है एक वर्ड है, वो दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है। कौन कौन से वर्ड हैं भाई इसके अंदर? हरि प्लस में अयन, हरि प्लस में, या फिर मैं कहूँ अयना भी बोल दो या फिर अयन बोल दो। हरि मीन्स है भगवान, अयन मीन्स निवास। तो मैं ये कहूँगा कि हरियाणा का मतलब है श्री भगवान का निवास। भगवान कौन से? विष्णु का निवास। भगवान विष्णु का निवास हम बोलते हैं हरियाणा के अंदर, ठीक है। अब हरियाणा के नाम जो है क्या क्या नाम रखे गए थे वो सब पढ़ेंगे हम। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हरियाणा को सबसे पहला वेद जो था वो कौन सा था? ऋग्वेद था। ऋग्वेद के अंदर हरियाणा को क्या नाम दिया गया? ऋग्वेद में हरियाणा का नाम, ऋग्वेद में हरियाणा का नाम क्या था भाई? रज हरियाणे, ठीक है। वैसे हम ये भी कह सकते हैं कि हरियाणा का जो शब्द है, हरियाणा एक शब्द है, वो कहाँ देखा गया है? सबसे पहले ऋग्वेद के अंदर देखा गया है। सबसे पहले ऋग्वेद के अंदर। देखो चार वेद हमारे, ऋग्वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद है, यजुर्वेद है। जो सबसे लास्ट का है वो अथर्ववेद है। तो उसमें क्या नाम दिया गया अथर्ववेद में? अथर्ववेद में हरियाणा का नाम, अथर्ववेद में हरियाणा का क्या नाम था भाई? ब्रह्मवर्त था, ब्रह्मवर्त। आल्सो हम ये कह सकते हैं कि भाई हरियाणा का जो है पहला प्रादेशिक नाम, मतलब जो सबसे पहले हरियाणा को नाम मिला था वो था ब्रह्मवर्त, पहला प्रादेशिक नाम। प्रदेश के रूप में जब हरियाणा जाना गया तब उसका क्या नाम था? ब्रह्मवर्त था, ठीक है। अथर्ववेद में ये हो गया। नेक्स्ट एक और आता है मनुस्मृति। देखो मनुस्मृति क्या है? मनु नाम का एक आदमी था, उसने क्या करा, अपने गुरुओं को एक उपदेश दिया। उस उपदेश में हरियाणा का नाम बताया गया। हरियाणा का नाम जो है वो यही ब्रह्मवर्त ही बोला इसने भी, ब्रह्मवर्त, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। देखो नेक्स्ट फिर क्या हुआ कि महाभारत का युद्ध हुआ 900 ईसा पूर्व। तो महाभारत काल में जो है हरियाणा को क्या नाम दिया गया? महाभारत काल में हरियाणा का नाम, देखो महाभारत काल में राजा कुरु थे, तो कुरु से कुरुक्षेत्र भी बना था एक जिला। तो महाभारत काल में हरियाणा को हम कुरुक्षेत्र भी बोलते थे और आर्यवर्त भी बोलते थे।
आर्यवर्त और बहुधान्या भी बोल देते, बहुधान्या, बहुधान्या भी बोल देते थे, कुरुक्षेत्र भी बोलते थे, आर्यवर्त भी बोलते थे महाभारत काल के अंदर, ठीक है। फिर एक काल और आया था योद्धे काल, योद्धे काल, योद्धे काल भाई योद्धे के लोग जो योद्धे एक गणराज्य हुआ करता था पहले, वो कहाँ था? सिंधु और झेलम नदी के बीच में जो स्थान है वहाँ ऐसे लोग रहते थे जिनको हम योद्धे कहते थे। उनने हरियाणा को क्या नाम दिया? तो उन्होंने हरियाणा को नाम दिया बहुधान्यक, बहुधान्यक नाम दिया योद्धे काल के लोगों ने हरियाणा को नाम दिया बहुधान्यक, ठीक है, यहाँ तक सही है। अब देखो एक पुराण भी है स्कंद पुराण, उसमें जो है हरियाणा को क्या नाम दिया गया वो हम पढ़ेंगे अब। स्कंद पुराण, देखो नाम में एक आ रहा है गंध इसमें, है ना, तो गंध से क्या है भाई, गंध, गंध कहाँ नहीं आती? जहाँ भरी भरी हरियाली बढ़िया हो, या फिर हम कहेंगे अच्छा खासा साफ सुथरा काम हो, हरियाली। तो स्कंद पुराण में मतलब गंध कहाँ नहीं आती, हरियाली में आती नहीं आती है। तो हरियाला या फिर मैं कहूँ हरियाल, हरियाला नाम दिया स्कंद पुराण के अंदर। स्कंद पुराण में हरियाणा को हरियाला नाम दिया गया, ठीक है, यहाँ तक सही है। नेक्स्ट देखो अब क्या है, बाणभट्ट, बाणभट्ट की रचना बताओ जरा मेरे को कौन कौन सी थी। बाणभट्ट की रचना थी अपनी हर्षचरित और कादम्बरी। तो बाणभट्ट द्वारा रचित रचना, रचित रचना हर्षचरित में, देखो बाणभट्ट ने एक रचना करी, तो रचना करी तो उसका क्या हुआ भाई, सभी को सुना सुना के उसका गला सूख गया, तो उसमें नाम दिया गया श्रीकंठ जनपद, श्रीकंठ जनपद नाम दिया गया हरियाणा को बाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरित के अंदर, ठीक है। अब देखो महाराजा कृष्ण ने, या फिर मैं कहूँ महाराज कृष्ण ने हरियाणा को क्या नाम दिया? महाराज कृष्ण ने नाम दिया हरन, ठीक है। एक हरनी खेड़ा नाम की जगह है जो कि सिरसा में पड़ती है, लेकिन ये है हरन। महाराजा, महाराज कृष्ण ने हरियाणा को नाम दिया हरन नाम दिया, ठीक। और देखो पुष्पदंत द्वारा रचित, पुष्पदंत ने एक रचना करी, कौन सी थी जिसका नाम था पुष्पदंत ने द्वारा रचित महानुराण। महानुराण में हरियाणा को बोला गया हरियाणवू, महानुराण में बोला गया हरियाणवू या फिर हरियाणा। एक और है इसमें कि बुद्ध द्वारा, महात्मा बुद्ध जो है लुम्बिनी नामक स्थान पे पैदा हुए थे नेपाल में, बुद्ध द्वारा दिए गए अवशेषों में, अवशेषों में इसको नाम दिया गया अभिरणाया, अभिरणाया। तो बुद्ध द्वारा दिए गए अवशेषों में इसको नाम दिया गया अभिरणाया। तो ये सारे कुछ नाम थे जो कि हरियाणा के नाम पड़े हैं। देखो हरियाणा में, देखो प्राचीन समय में हरियाणा जो है सरस्वती नदी के नज़दीक था। सरस्वती नदी जो कि लुप्त हो चुकी है और अब हम ये कहते हैं कि यमुना नदी के किनारे पर बसा हुआ है हरियाणा। ठीक है, ये सब हरियाणा के कुछ प्राचीन नाम थे और इन इन नामों से हरियाणा जो है पहले जाना गया था। तो इन्हीं सबों को याद करें और क्योंकि ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है हरियाणा के सभी पेपरों में, एचएसएससी के सभी पेपरों में, तो इनको ढंग से पढ़ें।